Hello everyone, welcome you all on our YouTube channel Masterji Classes by Vishal. आज जो है हम इस वीडियो में करने वाले हैं आ, एक सिंपल सा टॉपिक है जो कि हर एक एग्ज़ाम में जो है इस पे क्वेश्चन पुट किए जाते हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस, क्वेश्चंस के जो हैं कितने प्रकार होते हैं और उनको जो है फर्दर कैसे डिवाइड किया गया है, ये हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक देखना, आपके जो है छोटे छोटे माइनर डाउट्स हैं वो बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। I promise you that thing because I know my teaching uh, strategy uh, to make you understand this topic. So सबसे पहले हम देखते हैं कि क्वेश्चंस के टाइप्स कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहले आप ये मत देखिए कौन से क्वेश्चंस के टाइप होते हैं, सिंपल हम जो डिस्कस करते हैं आमने सामने। अभी जैसे मोदी गवर्नमेंट आई है उसके बाद जो है इंडिया में काफ़ी चेंजेस हुए हैं। चेंजेस हम बोल सकते हैं कि चेंजेस हमारे किए गए हैं, ऐसा नहीं है कि वो चेंजेस हुए, किसी को लगता है कि हुए हैं, किसी को लगता है नहीं हुए हैं। जैसे कि हम देखते हैं, सबसे पहले टॉपिक उठाते हैं डीमोनेटाइजेशन। भैया आपसे कोई पूछता है कि आपको क्या लगता है डीमोनेटाइजेशन जो है उससे कोई हमारी इकोनॉमी में डिफरेंस आया है, हमारी ग्रोथ हुई है इकोनॉमी में। आ, उसके बाद हम दूसरा टॉपिक ले सकते हैं, जो अभी सी ए ए आया था, जो अमेंडमेंट, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का जो बिल इंट्रोड्यूस किया गया था, उस पे जो है आप अपने विचार प्रस्तुत कीजिए कि आपको क्या लगता है ये ठीक किया गया है, नहीं किया गया है। जो तीन हमारी कंट्रीज़ हैं उनसे जो छह धर्म के जो लोग हैं जिनको सिटीजनशिप देने की बात की जा रही है, आपको क्या लगता है वो होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था? अगर होना चाहिए था तो क्यों होना चाहिए था, अगर नहीं होना चाहिए था तो क्यों नहीं होना चाहिए था। तो आपको जो है इन चीज़ों में जो हम इन टॉपिक्स को डिस्कशन करते हैं तो आपको जो है अपने थॉट्स को प्रेजेंट करना पड़ता है, अपने विचार को प्रस्तुत करना पड़ता है। और जब ये विचार जब हम पर्सन टू पर्सन पूछते हैं तो उनमें जो है डिफरेंसेस आते हैं, पर्सन टू पर्सन जो है उनके जो विचार होते हैं वो वेरी करते हैं, इन सभी सेम टॉपिक्स पे जो उनके जो थॉट्स होंगे वो वेरी करेंगे। तो ऐसे क्वेश्चंस को जो है हम कौन सी कैटेगरी में लेते हैं, उसको लेते हैं हम ओपन एंडेड क्वेश्चंस में। ओपन एंडेड क्यों बोला गया है? ओपन मीन्स खुले हुए, इसमें हम अपने विचारों को खुलकर जो है प्रस्तुत कर सकते हैं, उन क्वेश्चंस को बोलते हैं ओपन एंडेड क्वेश्चंस। तो इसमें जो है मेनली थॉट्स का जो है इम्पोर्टेंट रोल प्ले होता है, और जो थॉट्स होते हैं वो पर्सन टू पर्सन वेरी करते हैं, इसलिए जो इसका आंसर होता है वो पर्सन टू पर्सन इन क्वेश्चंस का आंसर भी वेरी करता है और आंसर जो है डिफरेंट होते हैं, ये हम लिख सकते हैं इसमें। अब इसके बाद हम देखते हैं जैसे कि आर्टिकल 370 को जो है अभी रिमूव किया गया था, जो कि कश्मीर से रिलेटेड था। और अगर उस पर क्वेश्चन आए describe article 370, describe article 370, ठीक है, तो आपको उसके बारे में डिस्क्राइब करना पड़ेगा कि भाई आर्टिकल 370 क्या है, इसमें किस चीज़ के बारे में बात की ग-, की गई है और अभी हाल ही में जो है इससे रिलेटेड कौन सी न्यूज़ चल रही है। तो आपको जो है ये सब उसमें नोट डाउन करना पड़ेगा। तो उन चीज़ों को जो है हम क्या बोलते हैं, और इसमें अगर आपको ऐड कर दिया जाए कि आप अपने जो है आप अपने विचार बताइए कि आप आर्टिकल जो 370 को रिमूव किया गया आप उससे सहमत हैं या नहीं हैं, अगर हैं तो क्यों नहीं हैं तो क्यों हैं, और नहीं है तो आप क्यों नहीं हैं सहमत 370 के रिमूवल से। तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये ओपन एंडेड क्वेश्चंस में काउंट किए जाते हैं। अब हम टाइम वेस्ट ना करते हुए सेकंड टॉपिक पे चलते हैं जो कि हमारा है close ended questions. Close ended questions कौन से क्वेश्चंस होते हैं? ये वो क्वेश्चंस होते हैं भैया जो, अ, वेरी नहीं करते हैं, जिनका सिर्फ जो है टू द पॉइंट आंसर होता है कि भाई हाँ ये आंसर है तो यही आंसर है, इसको कोई चेंज नहीं कर सकता है। जैसे कि अभी कोई प्रेजेंट में आपसे पूछता है कि बताइए, अ, इंडिया की कैपिटल क्या है, तो आप दिल्ली बोलेंगे। तो ऐसा तो है नहीं कि मल्टीपल कैपिटल्स हो दिल्ली की, इंडिया की। तो आपका जो आंसर होगा वो इसमें जो क्लोज एंडेड क्वेश्चंस होते हैं उसमें सिंगल आंसर होता है। कैसे आंसर होते हैं? सिंगल आंसर होते हैं। आपको जो है इसमें टू द पॉइंट जो है सोचना पड़ता है। कैसे सोचना पड़ता है? टू द पॉइंट सोचना पड़ता है। अब नेक्स्ट एग्जांपल ले सकते हैं हम। बताइए जो लीफ होती है उसमें कौन सा पिगमेंट पाया जाता है, तो आप क्या बोलेंगे? ऑफ कोर्स क्लोरोफिल पाया जाता है। तो आपका जो आंसर है वो वन वर्ड आंसर हुआ। तो इसको, इन क्वेश्चंस को जो है हम काउंट करेंगे क्लोज एंडेड क्वेश्चंस में। अब इसके फर्दर जो है हम टाइप्स ले सकते हैं क्वेश्चंस में। सबसे पहले आ जाएगा एमसीक्यू, मल्टीपल चॉइस जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें फोर ऑप्शंस होते हैं और एक ही क्वेश्चन, एक ही आंसर जो होता है वो करेक्ट होता है, तो वो जो है क्लोज एंडेड क्वेश्चन में आया जाएगा। उसके बाद हम ट्रू फॉल्स लेते हैं, कोई स्टेटमेंट दी जाएगी आपको, उसको आपको बताना है भाई ये सही है या गलत है। आ, फिर हम फिलअप्स ले सकते हैं। फिलअप्स में जो है आपको एक सिंगल वर्ड फिल करना है स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग कि जो है कौन सी जो टर्म है इसमें सुटेबल होगी, ठीक है। ये जो क्वेश्चंस होते हैं क्लोज एंडेड क्वेश्चंस में आते हैं। उसके बाद जो ओपन एंडेड क्वेश्चंस होते हैं उनके जो पहचानने की हम ले सकते हैं कि कैसे पहचाना जाए कि कोई क्वेश्चन ओपन है या क्लोज है। तो आपको कुछ वर्ड याद कर लीजिए, जैसे कि फर्स्ट वर्ड तो हमारा हुआ डिस्क्राइब, किसी चीज़ को डिस्क्राइब करना। दूसरा हम ले सकते हैं किसी चीज़ को एक्सप्लेन करना, या फिर किसी चीज़ को बोल सकते हैं डिफाइन करना किसी प्रोसेस को। इसको जो है हम ले सकते हैं ओपन एंडेड क्वेश्चंस में। और किसी चीज़ पे जो इल्यूमिनेट करना, ऐसे जो वर्ड्स आते हैं इनको जो है हम ओपन एंडेड क्वेश्चंस में जो है काउंट करते हैं। तो ये था हमारा आज का topic, types of questions, open ended questions and close ended question. उम्मीद करते हैं आपको ये बिल्कुल जो है क्लियर हो गया होगा। अगर स्टिल आपके डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, we will reply you as soon as possible. अगर वीडियो पसंद आए तो then do like our video, share our video. अगर आपको किसी की, आपको लगता है किसी का CTET क्लियर करवाना है आपके नियर एंड डियर वन का, तो आप शेयर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल फ्री है। और don't forget to subscribe our channel ताकि आपको रेगुलर वीडियो अपडेट्स मिलते रहें, क्योंकि अभी एग्ज़ाम जो है विद इन टू मंथ्स होने वाला है कंडक्ट, तो हम पूरी कोशिश करेंगे जो आपकी pedagogy है जो कि मुख्य रोल प्ले करती है आपके एग्ज़ाम को क्लियर करने में या ना करने में, इसको जो है पूरा कोशिश की जाएगी कि हम इसको एग्ज़ाम से पहले कंप्लीट करा दी जाए और इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी लगा दी जाए। Thank you and have a nice day.